उसी शन से मैंने वास्तम में आंतरिक खुशाली की इन तक्नीकों पर ध्यान देना शुरू किया, जिसे आज हम इनर इंजिनियरिंग के रूप में सिखा रहे हैं, मुख्य रूप से उसी अनुभव से आया, कि कोई शारीरिक चीज, कोई बीमारी नहीं, टूटी हुई हड़ी जैसी शारीरिक चीज, सवा घंटे में पूरी तरह ठीक हो गई, और मैं एकदम ठीक हो गया, और इसी अनुभव से लेस होकर, मैंने कई रूपों में अपने साथ प्रयोग करना शुरू कर दिया, और कई नतीजों पर पहुँचा, और आज उसे ही हम इनर एंजिनेरिंग प्रक्रिया के रूप में सिखा रहे हैं। स्वास्ते बहुत मज़ेदार चीज है, जिस तरह आज दुनिया में उसे समझा जाता है। हेल्थ प्रोफेशन बहुत कम हैं, सिर्फ मेडिकल प्रोफेशन मौजूद हैं। लोग मेडिसन सीखते हैं, स्वास्ते नहीं। करीब पंद्रह हजार साल पहले, जब आदियोगी हिमाले के उपरी इलाकों में प्रकट हुए, जब लोगों ने उनसे जीवन का मार्क जानने की कोशिश की, तो उन्होंने जो पहली चीज सिखाए और सबसे मूलभूत चीज सिखाए, उसे आज भूत शुद्धी कहा जाता है, यानि शरीर के भीतर पांच तत्वों की सफाई, भूत शुद्धी अगर सही तरीके से की जाए, तो उससे भूत शुद्धी या पंच तत्वों पर महारत हासिल हो सकती है। ये इस समझ से आता है, ये इस आधार से आता है, कि अगर आप एक साफ सुथरी इमारत बनाना चाहते हैं, तो आपको बस निर्मान समगरी का ठीक से ध्यान रखना होगा। अगर निर्मान समगरी शुद्ध नहीं है, उसकी गुणवत्ता अच्छी नहीं है, तो जो इमारत आप बनाएंगे, जो धांचा आप बनाएंगे, वो घटिया कॉलिटी का होगा। ये खोशाली की तकनिके हैं, क्योंकि हमने कभी शरीर को अपना पूरा जीवन नहीं माना। हमने हमेशा शरीर को ऐसी चीज के रूप में देखा, जिसे किसी शन हम छोड़ देंगे। खोशाली की हमारी भावना जीवन की भौतिकता तक सीमित नहीं थी। इसलिए फोकस हमेशा आंतरिक खोशाली पर था, जो कुदरती रूप से एक इनसान की भौतिक खोशाली को प्रेरित करेगा। इसलिए मैं लोगों से पूछता रहता हूँ, अगर आपको अपने शरीर से कोई परिशानी है, तो सबसे पहले ये समझें की शरीर कहां से बना है। अगर आप केला खाते हैं, ये केला अंदर जाकर एक इनसान बन जाता है, तो इसमें एक किस्म की समझदारी और गुण और शमता है, जो केले से इनसान बनाने में सक्षम है, तो इस शरीर का स्रजन अंदर से ही होता है। जब ये शरीर अंदर से बना है, जब हम जानते हैं कि ये शरीर के स्रजन का स्त्रोथ ही हमारे अंदर है, अगर आपको मरम्मत करनी होगी, तो आप निरमाता के पास जाना चाहेंगे, या लोकल मेकैनिक के पास। अधिकांच लोग लोकल मेकैनिक के पास जाने का चुनाव करते हैं वो इसलिए नहीं कि वो यही करना चाहते हैं वो इसलिए क्यूंकि वो निर्माता तक पहुँचने का रास्ता भूल गए है वो बुनियादी धांचा जो शारीरिक और मानविय दोनों अर्थों में आंतरिक खुशाली की इस तकनीक को लोगों तक पहुँचाने के लिए जरूरी है दुरभाग्य से देश में पिछले 200 से 300 सालों के विदेशी राज में नश्ट हो गई है जहां भी मानव आबादी रहती थी ऐसी जगएं थी जहां आशदी उगती थी और लोगों को बस वहां तक पहुँचना होता था उन्हें किसी दुकान में जाकर उसे खरीदना नहीं होता था उन्हें किसी के इलाज के लिए जरूरत नहीं थी क्यूंकि लगबग हर कोई जानता था कि खुद के साथ क्या करना है आपकी दादियां अपनी सेहत और खोशाली के बारे में जो जानती थी और आज जो पीड़ी मौजूद है उन्हें हर छोटी चीज के लिए गोली या इंजेक्शन या कुछ और की जरूत पड़ती है 50 साल में ही कैसे ये सब बदल गया है ये घटना तब की है जब मैं करीब 20 साल का था एक दिन मैं फील्ड होकी खेल रहा था और मैंने अपना टखना तोड़ लिया मैं जानता था कि हड़ी तूटना क्या होता है क्योंकि उस समय तक मैं कई बार उसे तोड़वा चुका था इसलिए मुझे जानने के लिए किसी डॉक्टर की जरुवत नहीं थी कि ये हड़ी तूट गई जब कोई हड़ी तूटती थी तो मैं जानता था कि वो तूट गई तो मेरा टखना सूज रहा था और मैं लंगडाते हुए मैदान के किनारे जाकर बैठ गया बाकि लड़के अभी खेल रहे थे और वो बहुत धूल उड़ा रहे थे मैं तेज दर्द में वहां बैठा था और मेरा पैर सूच चुका था और इस धूल और दर्द के कारण मैं किसी तरहा सांस नहीं ले पा रहा था और मेरा दम घुट रहा था मैं कुछ देर तक सांस नहीं ले पाया और सांस के लिए तड़प रहा था मैं सांस लेने के लिए संघर्ष कर रहा था सांस के लिए हाफ रहा था उस समय तक मैं ध्यान करता था और चीजें करता था और अचानक मेरे दिमाग में ये बात आई अगर स्रिष्टी का स्त्रोत ही मेरे भीतर है तो ऐसा क्यूं है कि मैं इस छोटी सी सांस को ठीक नहीं कर पा रहा ऐसा क्यूं है कि मैं इस तूटी हड़ी को ठीक नहीं कर सकता मैं करीब सवा घंटे आँखे बंद करके वहां बैठा रहा और जब मैंने अपनी आँखें खोली तो मेरी सांस बिलकुल ठीक थी और तब से वो बिलकुल ठीक है और सबसे बढ़कर मेरी टूटी टांग पूरी तरह ठीक हो गई थी सूजन कम हो गई थी और वो ठीक ठाक था मैं मासपेशियों में थोड़ा दर्द महसूस कर रहा था मगर मेरी हड़ी एकदम ठीक थी तो मुझे विश्वास नहीं हो रहा था मैं खड़ा हुआ और मुझे नहीं पता था कि वो मुझे सहारा देगा या नहीं मगर मैं ठीक था फिर मैं आपने मोटर साइकल पर चढ़ा और आप जानते हैं कि आपको बाहे पैर से किक मार कर स्टार्ट करना पड़ता है जो मैंने किया और मैं ठीक था उसी शन से मैंने वास्तम में आंतरिक खुशाली की इन तक्नीकों पर ध्यान देना शुरू किया जिसे आज हम इनर इंजिनियरिंग के रूप में सिखा रहे हैं मुख्य रूप से उसी अनुभव से आया कि कोई शारीरिक चीज कोई बीमारी नहीं तूटी हुई हड़ी जैसी शारीरिक चीज सवा घंटे में पूरी तरह ठीक हो गई और मैं एकदम ठीक हो गया और इसी अनुभव से लैस होकर मैंने कई रूपों में अपने साथ प्रयोग करना शुरू कर दिया और कई नतीजों पर पहुँचा और आज उसे ही हम इनर इंजिनियरिंग प्रक्रिया के रूप में सिखा रहे हैं प्रयोग झाल